उल्जोग दमें आपड़ायो और इस्ускड में दमालाइयो जा थिकस्टा है मूं, फलीो, सच्वला जीरा, जीरा ये ये क्यामने लियसदी फ्ल्ली आगी और पिछे का भाग मे कट लूँगी और इस तरीके से मैं हलका हलका इसको छील के लेगा इस मैंने ओन कर दी हूँ, अब मैं मसालो को भून लूँगी हलका मैं ओइल डाल दूँगी और प्यास को भून लूँगी सारे मसाले भी मैं प्यास में एड कर दूँगी और इसको भी मैं अच्छी तरीके से भून लूँगी अच्छे से मैं मसालो को भून लूँगी सारे मसालो को मैंने अच्छे से भून चुकी हो अब मैं गैस बन कर लूँगी और इसको ठड़ा होने के लिए छोड़ गूँगी मसालों में मैं अद्रक, लस्टन और धनिया इसाब का मैं पेज बना लूँगी हलका पानी दाल कर इसको मसाले को तयार करें मसाले को मैंने अच्छी तरीके से पीस ली हूँ और फली को भी मैंने छील ली हूँ हलका हलका ही मैंने ये निकाली हूँ फल्य का अब मैं इसको बर्तन में एट करके इसको धोग कर दोलूं फल्य को मैं जिरा एट कर दूंगी जिरे के साथ में टामाटर को भी एट कर दूंगी अब में मसाले भी एड़ कर दूंगी तामाटर में मसालो को मैं ने तामाटर में एड़ कर ली हूँ, इसको भी में अच्छे से भून दूंगी मसालो को में अच्छे से भून दूंगी, अब तुके मसाले भी में एड़ कर दूंगी और इसको भी मैं अच्छे से मसालों में मिला लूँगी अब मसालों में जो मैं पीस कर रखी थी मिक्सर के जार में मैंने पानी ले ली हूँ अब ये पानी एड़ कर दूँगी और इसी में मैं मसाले अच्छे से पका लूँगी मिला कर मसालों को मैं अच्छे से मिला कर पका लूँगी और फून लूँगी ज्यादा हमको फल्ली को बोईल ने करना है हलका ही बोईल करना है एक हलका बोईल हो जाएगा तो बस से हो मसाले अच्छे से पक चुके हैं अब मैं फल्ली को पानी के साथ ही एड़ करूँगी और फल्ली को इसमें मैं अच्छे से मिला कर पका दूँए फल्ली अच्छी खासी गल चुकी है और ये सालन रेडी हो चुका है सेंगट की फल्ली का अब मैं आपको सौफ करके सालन को दिखा दूँए सेंगट की फल्ली का सालन रेडी हो चुका है देख सकते हैं यहां भी कितना बढ़ियां बन चुका है लाइक करो, सब्क्राइब करो, जादा से जादा मिल वीडियों को शेयर करो